हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी फ्रेंड्स। और आज मैं बहुत दिनों के बाद ब्लॉग लाई हूँ। तो आज कोई डेली ब्लॉग नहीं है, आज मैंने एक रेसिपी बनाई है बिहार की फ़ेमस, तो मैं आप लोग के साथ वही शेयर कर रही हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ लौंग लतिका। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई चढ़ा लिया है और कढ़ाई में डाला है सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स, क्योंकि जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं ना भुन जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और भुनने के बाद मुझे उसे ग्राइंड भी करना है, तो वो उसे मैंने ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। फिर मैंने उसी कढ़ाई में 200 ग्राम का दो पैकेट मावा लिया है, उसको पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लिया, ज़्यादा नहीं करना है, बस वो लिक्विड फॉर्म में आ जाए, बस यही होना चाहिए। उसके बाद मैंने एक छोटी सी कढ़ाई ली, उसमें आधा कप यानी 50 ग्राम मैंने सूजी लिया है। इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। ये मेरा 100 ग्राम का कप है, इसलिए मैंने आधा लिया है 50 ग्राम, ताकि थोड़ा सा टेस्टी हो, थोड़ा उसमें कुरकुरापन आए, इसलिए मैंने थोड़ा सा सूजी डाला है। और ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि आप सूजी डालें। ये मैंने टेस्टी और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए डाला है। और अब चलते हैं आटा गूंदने के लिए। और मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मैदा लिया है और 100 ग्राम के करीब मैंने रिफाइन इसमें मैं डालूँगी। और डालने के बाद उसे अच्छे से मैश करना है और हाथ से देखना है, जब तक वो मुट्ठी ना बंधा जाए हाथों में मैदा का, तब तक उसे हमें अच्छे से रिफाइन डालकर चलाना है। अगर मुट्ठी बंधा जाता है तो समझिए आपने एकदम बराबर क्वांटिटी में मैदा और रिफाइन लिया है। और उसके बाद जब वो मुट्ठी बंधा जाता है ना मैदा का, तो हम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी लेकर उसे अच्छे से गूंदेंगे। और ये देखिए किस तरीके से बंध रहा है ये अच्छे से हाथ में। तो अब मैं थोड़े थोड़े क्वांटिटी में पानी लेकर, एक बार में नहीं लेना है, पानी की मात्रा ज़्यादा भी हो सकती है, इसलिए थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में। और मेरा आटा गूंद गया अब। और ये देखिए मैंने मावा को अलग से एक थाली में ले लिया है। और ये है नारियल का पाउडर, और नारियल का पाउडर मैंने घर पे ही बनाया है, कोई मैं बाहर से नहीं ली हूँ। और नारियल का पाउडर ली हूँ, साथ में सारे ड्राई फ्रूट्स ली हूँ, भून कर उसको डाल दी हूँ ग्राइंड करके। और सूजी को भी मैं इसी में अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और मैं थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में अभी मिक्स कर रही हूँ, ताकि ऐसा ना हो कि मावा कम पड़ जाए और ये सारे जो इंग्रेडिएंट है वो ज़्यादा हो जाए, इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके डाला, एक साथ नहीं डाल दिया था, क्योंकि हमें अच्छा बनाना है तो थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है, उससे हमें पता चल जाएगा कितना क्या है।
और ये देखिए अच्छे से गुन चुका है और इसमें थोड़ी सी चीनी लेना है। 400 ग्राम में मैं ना 50 ग्राम के करीब मैंने इसमें शुगर डाला है, क्योंकि ये ऑलरेडी चाशनी में जाएगा, इसीलिए मैं इसमें ज़्यादा शुगर नहीं डाली हूँ। और ये देखिए लास्ट में मैंने यहाँ पे सूजी भी डाल दिया है। और अब हमारा मावा तैयार हो चुका है तो अब हम चलते हैं लौंग लतिका बनाने के लिए। और देखिए मम्मी जी यहाँ पे मेरी हेल्प कर रही हैं, वो भी बेल कर दे रही थी मुझे और मैं यहाँ पर साकरा फिल कर रही हूँ। क्योंकि ये बेलना और जो बनाने का प्रोसेस है ना, वो काफ़ी जल्दी जल्दी होता है क्योंकि मैदा है तो वो सूख जाता है मैदा, इसीलिए मैं मम्मी जी को बोली कि आप हमको बेल कर दे दीजिए और मैं लौंग लत्ती का अच्छे से भर कर बना दे रही हूँ। तो सारा मेरा फिल हो चुका है लौंग लत्ती का, देखिए। और बस अब छनने के लिए तैयार है। तो मैंने कढ़ाई में तेल डाला है और उसमें मैं लौंग लत्ती का, और ये ना बहुत ही धीरे धीरे आंच पे आपको बनाना है, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से बहुत ज़्यादा लाल हो जाएगा। इसलिए मैं यहाँ पर फ्लेम को मीडियम की हूँ और आराम से देखिए मेरा लौंग लत्ती का तैयार हो चुका है। ये ना बिहार की फ़ेमस रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे, और ये मैंने अपने पापा से सीखा है। पापा हमेशा बनाते थे होली दिवाली में लौंग लत्ती का, तो इसलिए मैंने उनसे ही सीखा है। मैं वहाँ कभी बनाई नहीं हूँ, लेकिन उनसे सीखा है, उनको बनाते हुए देखा है। पापा तो नहीं है मेरे, लेकिन अधिकतर चीज़ मैंने पापा से ही सीखा है ये सब चीज़ें। तो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। और सारा तलने के बाद ना, उसके बाद हमें इसे चाशनी में डालना है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बनाना है। और ये बनाते बनाते मुझे काफ़ी ज़्यादा रात भी हो गई थी, क्योंकि ये रात के टाइम में बना रही थी, क्योंकि मेरे साथ बेबी है ना, इसलिए थोड़ा सा आ, मुझे अभी सब कुछ मैनेज करना पड़ता है देखकर।
और मैंने टोटल लौंग लतिका को तल लिया है और अब बारी आती है चाशनी में डालने की। तो चाशनी का जो वीडियो था ना वो मुझसे डिलीट हो गया है। तो मैं बताती हूँ, चाशनी में मैंने ज़्यादा नहीं ज़्यादा इसमें तार नहीं बनना चाहिए, बस एक तार काफ़ी है चाशनी बनाने के लिए। इसमें मैंने तीन इलायची डाला है, एक दो लौंग भी डाल दिया है क्योंकि लौंग लतिका है ना। और देख सकते हैं मेरे लौंग लतिका में भी मैंने उसे जो बांधा है वो लौंग से ही बांधा है ताकि उसमें लौंग का टेस्ट आए, तो इसीलिए इसका नाम है लौंग लतिका। और देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं ना, बहुत ही खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखिएगा। फ्रेंड्स, तो आप लोग को मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।